Hlo Everyone, welcome to my youtube channel ENGLISH LITERATURE ZONE। आज के वीडियो में हम लोग paper8 का TMBU university का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। हम ऑलरेडी एक प्रीवियस ईयर paper8 का अपलोड कर चुके हैं, जिसमें कि 2020 से 13 तक का ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर चुके हैं प्रीवियस ईयर का। इसमें 2012 से 2002 तक का ऑब्जेक्टिव सॉल्व करेंगे प्रीवियस ईयर का। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, वीडियो के थ्रू आपका हेल्प होता है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। और वीडियो से रिलेटेड आपको कोई डाउट होता है कोई क्वेश्चन को लेके, तो आप मुझे मेल कर सकते हो अपने डाउट को। आपको मेरा मेल जो है चैनल के अबाउट में मिल जाएगा, या फिर इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो वहाँ पे फॉलो करके। तो इंस्टाग्राम का लिंक भी आपको चैनल के अबाउट में ही मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहले 2012 का होगा। Silas Marner deals with the life of a Silas Marner जो है वो किसके लाइफ को दिखाता है? तो एक विभर की लाइफ को दिखाता है। अब आगे Charles Dickens use novel as a platform. Charles Dickens novel को यूज करते थे किस प्लेटफॉर्म के रूप में? To bring about changes in the society. Society में चेंज लाने के लिए अपने नॉवेल को यूज करते थे। फिर आगे है what is looted can not be blooted. ये वाला मेरे से कंफर्मेशन नहीं हो पा रहा था, तो इसलिए इस वजह से हम इसको छोड़े हुए हैं। आप लोग को अगर पता होगा तो प्लीज कमेंट में बताइएगा, ठीक है। बट हम कंफर्मेशन नहीं हो पा रहे थे, कंफर्म नहीं कर पा रहे थे कि इसमें से कौन होगा, तो इस वजह से हम इसको छोड़े हुए हैं। Health Heathcliff is the protagonist of the novel. किस नॉवेल से रिलेटेड है हेथक्लिफ? आप लोग देखे होंगे तो पता ही होगा, वुदरिंग हाइट से रिलेटेड है। और फिर आगे है 2012 का ऑब्जेक्टिव ही है ये। The income tax man was penned by, किसके द्वारा लिखा गया है द इनकम टैक्स मैन? तो मार्क ट्विन के द्वारा लिखा गया है। आगे है फिर who among the following is the sister of Emily Bronte. Emily Bronte की इनमें से कौन सिस्टर है? तो चार्लोट ब्रॉन्टी जो है एमिली ब्रॉन्टी के सिस्टर है। और फिर आगे है Wuthering Height centres around the theme of. Wuthering Height का जो थीम है वो क्या है? तो लव है। एक रोमे-, एक रोमांटिक लव स्टोरी है वुदरिंग हाइट, जिसका कि थीम लव, हेट, क्लास और रिवेंज है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये रोमांटिक लव स्टोरी है Wuthering Height. The Scarlet Letter was written by, तो ये हम ऑलरेडी इसका भी वीडियो अपलोड कर चुके हैं द स्कारलेट लेटर का, तो नेथेनियल हाउथ्रोन के द्वारा लिखा गया है। फिर आगे है which among the following is considered the greatest Victorian novel by Lord David Cecil. Lord David Cecil के द्वारा कौन सा विक्टोरियन नॉवेल लिखा गया है? तो इसमें कोई भी Victorian novel Lord David Cecil का नहीं लिखा हुआ था। ऑप्शन में था a tale of two cities जो कि चार्ल्स डिकेन का है, वुदरिंग हाइट जो एमिली ब्रॉन्टी का है, द मेयर ऑफ कैस्टरब्रिज जो कि थॉमस हार्डी का है, एंड ऑलिवर ट्विस्ट जो कि चार्ल्स डिकेन के द्वारा फिर से लिखा गया हुआ है। तो इसमें लॉर्ड डेविड सेसिल का एक भी नॉवेल नहीं था। अब आगे है the Bottle Imp has been written by, Bottle Imp किसके द्वारा? आर एल स्टीवेंसन के द्वारा लिखा गया है, रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन इनका पूरा नाम है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा। अब 2012 का ऑब्जेक्टिव खत्म हुआ, 2011 को देखते हैं। The real name of George Eliot, George Eliot का रियल नेम क्या था? तो मैरी एन इवांस था। In Silas Marner the hero is क्या था? रिक्लूज हीरो था, एक बैरागी था। फिर आगे है A Tale of Two Cities Charles Dickens describe scenes of which of the following cities. तो कौन से दो सिटीज के बारे में वो बात करते हैं चार्ल्स डिकेन? बहुत बार ये ऑब्जेक्टिव रिपीट हो चुका है, मतलब इससे पहले वाले वीडियो में भी। तो लंदन और पेरिस के बारे में बात करते हैं। Dickens started his literary career with the publication of Sketches by Boz. ये मतलब उनका पहला नॉवेल था, तो सही आंसर होगा स्केचेस बाय बॉस। फिर आगे the story of Wuthering Height is related to, किससे रिलेटेड है? तो बाकी सारा तो वुदरिंग हाइट का है, बट लेकिन मेन जो कैरेक्टर है वुदरिंग हाइट का वो कैथरीन थी। अब आगे है the daughter of the Catherine and Edgar Linton in the novel. Novel में जो एडगर लिंटन और कैथरीन की डॉटर कौन थी? तो कैथी थी। एडगर लिंटन और किसकी डॉटर? कैथरीन की डॉटर। फिर आगे है during the five decades of the literary creation Henry James wrote. Henry James कितना नॉवेल लिख रखे हैं? तो ट्वेंटी नॉवेल लिख रखे हैं, बट इसमें ऑप्शन नहीं था ट्वेंटी वाला, तो ट्वेंटी नॉवेल लिख रखे हैं आप लोग, ये चीज ध्यान रखिएगा। और इस वाले के लिए क्या है ना, इस वाले मतलब paper8 के लिए आपको जितना भी बुक दिया हुआ है paper8 में, A Tale of Two Cities, Silas Marner या, या फिर जो भी the Scarlet Letter, the Stolen Cigar, the Income Tax Man, सारा का कैरेक्टर आपको ध्यान रखना है, क्योंकि कैरेक्टर से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव बहुत रिपीट किया गया है। फिर आगे है 2011 का ऑब्जेक्टिव हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। Hester Prynne is the heroine of which of the following novel. तो किसकी हीरोइन थी? द स्कारलेट लेटर, जो हम ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं। फिर है Hardy Teas of the Arborville falls in category, एक किस कैटेगरी में है? तो एक पेस्टोरल ट्रेजेडी की कैटेगरी में है। अब है Chameleon is a short story penned by, Chameleon short story किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है एंटोन चेकोव के द्वारा। यहाँ पे द एम्बेसडर का क्या लिखा हुआ था? कैरेक्टर लिखा हुआ था कि कौन कौन सा कैरेक्टर है, बट हम कहीं और उसको अच्छे से लिख रखे हैं इसलिए हम आपको बता देंगे, क्योंकि इसका कैरेक्टर बहुत एग्जाम में पूछता है और ढेर सारा कैरेक्टर है द एम्बेसडर में, तो हम कहीं अच्छे से लिख रखे हैं वहां पे आपको हम दिखा देंगे। ठीक है, आप स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर लिख लेना या ध्यान रखना आप। फिर 2010 का है, 2011-12 सॉल्व हो गया। 2010 में ट्रू फॉल्स पूछा गया था, तो पहला ट्रू फॉल्स है Mark Twain was a popular British short story writer, तो ये गलत है। मार्क ट्वेन जो है अमेरिकन शॉर्ट स्टोरी राइटर है। Oscar Wilde the writer of the Model Millionaire, जो मॉडल मिलियनियर के राइटर है, अमेरिकन है बाय बर्थ, तो फॉल्स, ये एक आयरिश पोएट है ऑस्कर वाइल्ड। अब है Catherine Earnshaw is not a character in Emily Bronte Wuthering Height, तो नोट लिखा हुआ है कैरेक्टर ऑफ वुदरिंग हाइट, तो ये भी फॉल्स हो गया, गलत है। फिर आगे है Wuthering Height is the name of a hill station, एक हिल स्टेशन का नाम है इन यॉर्कशायर का, तो फॉल्स। वुदरिंग हाइट तो हम लोग पढ़ तो रखे हैं कि वो क्या है, वुदरिंग हाइट एक ओल्ड हाउस है, एक घर है। फिर आगे है 2010 का ट्रू फॉल्स है, ऑब्जेक्टिव आया है George Eliot chief characters are dominated and governed by moral consideration, मतलब जॉर्ज इलियट के कैरेक्टर में मॉरल कंसिडरेशन होता था, तो ये बिल्कुल ट्रू सही है।
फिर आगे है Tess of d'Urbervilles by Thomas Hardy was published in 1892। इसको 1892 में पब्लिश किया गया तो गलत, फॉल्स, 1891 में पब्लिश किया गया था इसे। और फिर है Henry James died in 1916। Henry James की जो मृत्यु हुई थी 1916 में हुई थी, तो ट्रू, बिल्कुल सही है। फिर आगे है Tale of Two Cities is a historical novel centred on French Revolution, French Revolution से रिलेटेड है, तो बिल्कुल ट्रू। अगर आप लोग वीडियो देख रखे होंगे तो आपको ये चीज क्लियर भी हो रहा होगा, होगा। Lopaka is a character in Henry James novel The Ambassador का कैरेक्टर है लोपाका, तो ये फॉल्स है, ये बिल्कुल गलत है, द एम्बेसडर में ऐसा कोई कैरेक्टर नहीं है। फिर आगे है Hemlock James is the character in Scarlet Letter, तो हम लोग स्कारलेट लेटर अगर आप वीडियो देख रहे होंगे तो आपको पता होगा कि हेमलॉक जेम्स ऐसा कोई कैरेक्टर नहीं है स्कारलेट लेटर में, तो ये गलत हो गया, फॉल्स हो गया। अब 11, 12 और 10 तो सॉल्व हो चुका है, अब 9 को हम लोग सॉल्व करेंगे, ये भी ट्रू फॉल्स पूछा गया है इसमें भी। Our Lady Juggler is a short story by Francis Bret Harte, Harte, तो इनका मतलब आवर लेडी जगलर जो है फ्रांसिस ब्रेट हार्ट का शॉर्ट स्टोरी है, तो ये गलत हो जाएगा, फॉल्स। एंटोल फ्रेंस का है, ठीक है, आप लोग ध्यान रखिएगा और सारा मतलब वीडियो देख लीजिए, आवर लेडी जगलर जहां से भी मतलब वीडियो आप कंफर्म अगर लिखना नहीं भी है ना एग्जाम में फिर भी आप वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव आता है हर से रिलेटेड, कौन से कैरेक्टर के बारे में पूछ देगा पता नहीं, तो इसलिए सारे के स्टोरी को अपने माइंड में रखिएगा कि आवर लेडी जगलर का स्टोरी क्या है या फिर कैमेलियन का स्टोरी क्या है। आपको वो मतलब नहीं भी मतलब लिखना एग्जाम में फिर भी स्टोरी आप ध्यान रखिएगा कि कौन सा कैरेक्टर किसका आपको, ताकि याद रहे। फिर आगे है Thomas Hardy Wessex is a great commercial centre, तो वेसेक्स थॉमस हार्डी अपने नॉवेल में यूज करते थे, कॉमर्शियल सेंटर है, तो फॉल्स। ये एक क्या है फिक्शनल मतलब शहर के रूप में फिक्शनल सिटी है थॉमस हार्डी का। जैसे याद है आर के नारायणा मलगुदी को फिक्शनल सिटी के रूप में यूज करते थे, तो उसी तरह थॉमस हार्डी वेसेक्स को यूज करते थे। फिर आगे है Pearl is the character of the Scarlet Letter, Scarlet Letter की कैरेक्टर है पियर, पियर तो बिल्कुल ट्रू सही है, हेस्टर प्राइन की बेटी थी Pearl. Tess of d'Urbervilles is the last novel of Thomas Hardy, Thomas Hardy का लास्ट नॉवेल है तो बिल्कुल सही है, ट्रू है। The Ambassador is a social fiction by Hawthorne, तो द एम्बेसडर जो है एक फिक्शन है जो हाउथ्रोन के द्वारा लिखा गया, नेथेलियन हाउथ्रोन, तो गलत है बिल्कुल, नेथेलियन हाउथ्रोन तो द स्कारलेट लेटर लिख रखे थे। फिर आगे है the last chapter of the Tess outrages the religious conscience of 1891, तो यहाँ पे मतलब यहाँ ये चीजें हमको कहीं पे पढ़ने को मतलब मिला नहीं, तो इस वजह से हम इसमें टिक नहीं किए हुए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। फिर आगे है The Ambassador is a novel of explosion of exploration of moral responsibilities, तो मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को दिखाता है द एम्बेसडर, तो बिल्कुल गलत है। ये दिखाता है, है lived life, the new world versus the old world, old world और न्यू और न्यू मतलब ओल्ड वर्ल्ड और न्यू वर्ल्ड के लाइफ को दिखाता है। अब आगे है A Tale of Two Cities London and Paris, A Tale of Two Cities जो था वो लंदन और पेरिस था, तो बिल्कुल सही है, लंदन और पेरिस ही यूज किया गया था।
फिर आगे है Eppie is the adopted daughter of Silas Marner. Silas Marner की डॉटर थी एपी, तो बिल्कुल ट्री है। Henry James is an Irish novelist. Henry James जो है एक आयरिश नॉवलिस्ट थे, तो ये गलत है, हेनरी जेम्स अमेरिकन नॉवलिस्ट थे। तो 2009 का भी ऑब्जेक्टिव खत्म हो गया, 12 11 10 9 हो चुका। अब 8 का सॉल्व करेंगे। 8 में क्या आया हुआ था, मैच करने वाला आया हुआ था, तो देखते हैं इसको क्या करते हैं। मैडम डिफ्रेज ये किसका कैरेक्टर है, तो ए टेल ऑफ टू सिटीज का है। लैम्बर्ट स्ट्रेटर ये किसका कैरेक्टर, द, द एम्बेसडर का कैरेक्टर है। हेमलॉक जोन्स ये किसका कैरेक्टर है, तो द स्टॉलन सिगार का। इसलिए बोले क्या कि आप सारा वीडियो देख लेना, आपको एग्जाम में नहीं लिखना है the ambassador, the stolen cigar या फिर द मॉडल मिलेनियर, बस उसका कैरेक्टर तो ध्यान रखना होगा, ऑब्जेक्टिव आ रहा है ना, इसलिए आप सारा वीडियो देख के जाना। आवर लेडी जगलर सबका कैरेक्टर अगर होगा तो हम एग्जाम के एक दिन पहले भी अपलोड करने की कोशिश करेंगे। वैसे तो टाइम काफ़ी कम है, बट फिर भी अगर हो पाया हम तो हम कोशिश करेंगे कि हम अपलोड कर दें वीडियो, ताकि आप कम से कम स्टोरी ध्यान में रखो। हेमले, Hemlock Jones the stolen cigar के इसकी कैरेक्टर है। कैथरीन अर्नशॉ ये तो पता है, वुदरिंग हाइट जो हम लोग पढ़ रखे हैं वो हम लोग को पता होगा। Eppie Silas Marner, Alan Tree Trevor the model millionaire, ओचो ओचीमेलोव, ओचीमेलोव जो है द कमेलियन का कैरेक्टर है, आप लोग वीडियो देख रखे होंगे तो आपको पता होगा। कि वही द बॉटल इम्प का है। बार्नाबस आवर लेडी जगलर का कैरेक्टर है। Angel Clare Tess of the D'Urbervilles का कैरेक्टर है। ठीक है, सारा कैरेक्टर दिया हुआ है तो ध्यान रखिएगा, कैरेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे हम द एम्बेसडर का सारा कैरेक्टर लिख रखे हैं, अगर आपको मतलब स्क्रीनशॉट लेना है तो आप नॉर्मली यहाँ ध्यान रख सकते हो कि द एम्बेसडर का कैरेक्टर, बट कैरेक्टर इस वाले पेपर के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, सारा कैरेक्टर, ठीक है, सारे बुक का जो भी बुक है, the model millionaire, Wuthering Height, Chameleon, a tale of cities, जितना भी बुक दिया हुआ है ये सब, ठीक है। अब आगे है 2007 का, 2008 का भी सॉल्व हो गया। 2007 में देखते हैं, यहाँ भी ऑब्जेक्टिव आया हुआ है। हेस्टर प्राइन किसकी कैरेक्टर है, द स्कारलेट लेटर, फिर से कैरेक्टर ही पूछा गया है। Catherine Earnshaw Wuthering Height, pessimism tragic vision Thomas Hardy लिखते थे। Sydney Carton a tale of two cities का है। The income tax man Mark Twain के द्वारा लिखा गया। आवर लेडी जगलर को एंटोन फ्रेंच ने लिखा है। फिर आगे है ह्यूमैनिटेरियन नॉवेल, ये कौन लिखते थे, तो चार्ल्स डिकन लिखते थे। एपी किसका कैरेक्टर है, तो साइलास मार्नर। जेन आयरे किसके द्वारा लिखा गया है, तो चार्लोट ब्रॉन्टी की काफी फेमस बुक है जेन आयरे। फिर आगे है एंजल क्लेयर, तो टीज ऑफ डी अर्बर विलेज की कैरेक्टर थी एंजल क्लेयर। कैरेक्टर काफी इंपॉर्टेंट है, देख लो आप, ऑब्जेक्टिव में आ रहा है। 2006 का ऑब्जेक्टिव अब देखते हैं। In all Emily Bronte wrote 3 novel, Emily Bronte 3 novel लिख रखी है, तो बिल्कुल गलत, फॉल्स है। एमिली ब्रॉन्टी सिर्फ एक नॉवेल लिख रखी है, वो है वुदरिंग हाइट। फिर आगे the Scarlet Letter is a moral allegory, तो बिल्कुल ट्रू है, सही है। A tale of two cities an autobiographical novel of Charles Dickens, Charles Dickens का ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल है, तो आप देखे होंगे कि उसमें कोई भी चार्ल्स डिकेन के बारे में तो कुछ भी नहीं है, अगर वीडियो देख रखे हो तो फॉल्स हो गया। ये डेविड कॉपरफील्ड में चार्ल्स लिख रखे हैं ऑटोबायोग्राफी अपना। Tess of d'Urbervilles is the last novel of Thomas Hardy, तो बिल्कुल ट्रू, ये एक बार और आ चुका है, सही है। Angel Clare is a character of the Ambassador, Ambassador की कैरेक्टर है तो false. Tess of d'Urbervilles की कैरेक्टर है एंजल क्लेयर। फिर आगे है Our Lady Juggler, Our Lady Juggler is written by Mark Twain. Mark Twain के द्वारा लिखा गया तो गलत, एंटोन फ्रेंच के द्वारा लिखा गया। Chameleon is written by Anton Chekhov के द्वारा लिखा गया है कमेलियन, तो ध्यान रखिएगा, बिल्कुल ट्रू, बिल्कुल सही है। Hester Prynne is a character of Silas Marner, तो false. Hester Prynne the Scarlet Letter की कैरेक्टर है। Wuthering Height is a comedy, Wuthering Height comedy, अभी तुमने बताया था ना कि लव रोमांटिक नॉवेल है जिसका थीम लव हेट रिवेंज ये सब है, तो ये फॉल्स हो गया। Eppie is a character in the Scarlet Letter की कैरेक्टर है एपी, तो फॉल्स। एपी तो साइलास मार्नर की कैरेक्टर है। और यहाँ पे क्या है ना, 2016 और 2005 का सेम था ऑब्जेक्ट, मतलब सेम ट्रू फॉल्स दिया हुआ था, इस वजह से हम 2005 का नहीं देख रखे हैं, हैं। और आगे है अब 2004 का। Charles Dickens was a nineteen century novelist, nineteen century के नॉवलिस्ट है चार्ल्स डिकेन, तो बिल्कुल सही है। The novel Felix Holt is written by Emily Bronte, Emily Bronte के द्वारा लिखा गया, तो फॉल्स, ये जॉर्ज इलियट के द्वारा लिखा गया, गया था फेलिक्स हॉल्ट। अब आगे है Reading a Novel is written by George Eliot, Reading a Novel George Eliot के द्वारा लिखा गया है, तो ये भी गलत है, फॉल्स है। फिर है Roger Chillingworth is the character of Robinson Crusoe, इसका कैरेक्टर है रॉबिन्सन क्रूसोई का कैरेक्टर है, तो फॉल्स है। इधर स्कारलेट लेटर का कैरेक्टर है, कैरेक्टर है चिलिंगवर्थ। अब फिर आगे है Mrs Nickleby is character of Nickleby is the character of Oliver Twist, तो बिल्कुल गलत है, निकले बाय तो फॉल्स है। निकले बाय निकोलस निकले बाय नॉवेल है चार्ल्स डिकेन का, उसका कैरेक्टर है। पियर्ल उससे रिलेटेड है ये। Pearl is the character of Hester Prynne, तो पियर्ल हेस्टर प्राइन की कैरेक्टर है, तो बिल्कुल गलत। पियर किसकी कैरेक्टर है? द स्कारलेट लेटर की कैरेक्टर है, जो हेस्टर प्राइन की बेटी रहती है। ये अलग ही दे दिया है, हेस्टर प्राइन की कैरेक्टर है, तो अगर रिलेटेड तो है बट कैरेक्टर तो ये ध्यान रखिएगा, पियर्ल और हेस्टर प्राइन दोनों किसकी कैरेक्टर है? द स्कारलेट लेटर की। In Pickwick Paper Dickens depicted critically the parliamentary and prison scenes, prison scenes और पार्लियामेंट्री सीन्स को दिखाते हैं, तो फॉल्स। यहाँ रोमांटिक मिस, मिसअंडरस्टैंडिंग को दिखाते हैं पिकविक पेपर में Charles Dickens. Mister Earnshaw is the owner of Wuthering Height के ऑनर थे अर्नशॉ, बिल्कुल सही ट्रू है। Isabella Mister Linton's daughter was not married to Heathcliff, वो शादी नहीं करती हेथक्लिफ से, तो गलत, फॉल्स, शादी तो करती है हेथक्लिफ से। The last chapter of Tess out, फिर से ये रिपीटेड है तो इसका ट्रू दिया हुआ था, इस वजह से हम ट्रू लिख दिए हैं, बट इससे रिलेटेड हमको कंटेंट नहीं मिला हुआ था। फिर आगे है Hardy never portrayed Wessex in his novel, कभी पोर्ट्रेट नहीं करते थे तो गलत है। थॉमस हार्डी तो as a fictional city use करते थे वेसेक्स को। The Ambassador is a novel exploration the moral responsibilities को दिखाता है, तो गलत, किसको दिखाता है? लिव्ड लाइफ को दिखाता है, जिसमें the new world versus the old world compare किया जाता है द एम्बेसडर में, ठीक है। फिर आगे है the Bottle Imp is written by Mark Twain, फिर यहाँ पे गलत हो गया, मार्क ट्वेन के द्वारा नहीं, आर एल स्टीवेंसन यानी रॉबर्ट लुइस स्टीवेंसन के द्वारा लिखा गया था the Bottle Imp. Our Lady Juggler is a story of Anatole France, Anatole France की स्टोरी है, तो बिल्कुल सही। Eppie is the character adopted daughter of Silas Marner, ये बहुत बार आ चुका है, बिल्कुल सही है।
अब 2003 है, उसके बाद बस एक ही ईयर का बचेगा। Sir Walter Pater Scott is a Victorian novelist, एक विक्टोरियन नॉवलिस्ट थे, false. Sir Walter Pater Victorian novelist नहीं थे, क्योंकि इनका मतलब विक्टोरियन नॉवलिस्ट नॉर्मली नाइनटीन सेंचुरी का पीरियड जाना जाता है, तो ये तो मतलब नाइनटीन सेंचुरी की शुरुआत में ही इनकी डेथ हो गई थी, तो ये नॉर्मली नहीं है Victorian novelist. Emily Bronte is a twenty century novelist, तो ये फॉल्स है, एमिली ब्रॉन्टी नाइनटीन सेंचुरी की नॉवलिस्ट थी। The history of the English novel is written by E M Forster के द्वारा लिखा गया, तो ये बिल्कुल गलत है, फॉल्स है। ये किसके द्वारा? अर्न्स्ट ए बेकर के द्वारा लिखा गया the history of the English novels. Tess of d'Urbervilles lived as a Roy revoy, तो ये फॉल्स है। फिर आगे one of the two cities of tale of two cities is London, एक सिटीज दो था, एक टेल ऑफ टू सिटीज का लंदन था, तो बिल्कुल ट्रू है। Edgar Linton is the brother of Catherine Earnshaw, Catherine का भाई था एडगर लिंटन, तो बिल्कुल गलत है। कैथरीन से तो मतलब शादी हुआ था एडगर लिंटन का, और इसका भाई कौन था? इसका भाई था कैथरीन का हेथक्लिफ। फिर आगे है ट्रू फॉल्स, इसमें 15 ट्रू फॉल्स आया हुआ था। The scenes of the story is Boston in the Scarlet Letter, Scarlet Letter का जो सीन है वो बॉस्टन का है, तो बिल्कुल true. Sarah Peacock is the second ambassador in the in the Ambassadors, तो ट्रू, सारा पीकॉक एम्बेसडर की कैरेक्टर है, ये भी ध्यान रखिएगा। Eppie is the adopted daughter of, bar bar repeat हो रहा है, बिल्कुल सही है, true. Alick is the name who seduced Tess of d'Urbervilles, अगर आप ये समरी देख रखे होंगे आपको पता होगा कि बिल्कुल सही है ये। The Income Tax Man is written by Oscar Wilde के द्वारा लिखा गया, तो false, the Income Tax Mark Twain के द्वारा लिखा गया। फिर आगे the Stolen Cigar is written by Francis Bret Harte, तो बिल्कुल सही है। The Modern Millionaire is written by Francis Bret Harte, फिर गलत हो गया, ये मॉडर्न मिलेनियर ऑस्कर वाइल्ड के द्वारा लिखा गया है। Oscar Wilde is an American writer, गलत है, ऑस्कर वाइल्ड क्या थे? आयरिश राइटर थे। Anton Chekhov wrote the story the Bottle Imp लिख रखे हैं, फॉल्स, आर एल स्टीफेंसन लिख रखे हैं, ये भी बार बार आ रहा है। फिर तो 2002 का है जो सबसे एंड है। अब बैरन हाउसबर्ग किसका कैरेक्टर है, तो द स्टोरी पता होगी तभी ना बता पाएंगे कि द मॉडर्न मिलेनियर का कैरेक्टर है। मैडम डी वियोर्नेट, ये भी देखिए देखिए द द एम्बेसडर का कैरेक्टर है, लेकिन अगर हम लोग को स्टोरी नहीं पता होगी तो हम लोग कर नहीं पाएंगे। Sydney Carton a Tale of Two Cities का कैरेक्टर है। Hester Prynne the Scarlet Letter, John Durbeyfield Tess of d'Urbervilles, जो भी आप वीडियो देख रखे हो ना उसका कैरेक्टर यूं पहचान लोगे। जेन आयरे चार्लोट ब्रॉन्टी की काफी फेमस बुक है। Great accepted Great Expectation Charles Dickens का काफी फेमस नॉवेल है। The Return of the Native ये भी थॉमस हार्डी का नॉवेल है। हेथक्लिफ वुदरिंग हाइट की कैरेक्टर है। मॉली फॉरेन सिलास मार्नर की कैरेक्टर है। तो यहाँ पे वीडियो खत्म होता है। वीडियो अगर अच्छा लगा, वीडियो के थ्रू आपका हेल्प हुआ तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा। वीडियो से रिलेटेड डाउट है तो प्लीज मतलब मेल कीजिएगा या फिर इंस्टाग्राम पे भी आप इस चीज़ पे डिस्कस कर सकते हो। तो चलिए वीडियो खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।